सभी को प्रणाम, राधे राधे। स्वागत है मेरा एक नए ब्लॉग में। तो कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ आप लोग खुश होंगे, स्वस्थ होंगे और बहुत मस्त होंगे। तो जी बस रात को तो हो गया था हमारा, रात का मैंने कुछ भी शूट नहीं करा था, दिखाई दिया था मैंने कि जो हस्बैंड जी को दिए थे ठीकड़े वगैरह तो वही हमने बना लिए थे और मैं चली गई थी थोड़ी देर के लिए बराबर में अपनी भाभी जी के घर, है ना। तो वहाँ से थोड़ा लोटी लेट हो गई तो मन नहीं हुआ कैम फ़ोन उठाने का, वीडियो बनाने का, तो कुछ भी शूट नहीं करा और बस खाना वाना खाया। और देखिए जब हस्बैंड जी जाते हैं ना तो थोड़ी ज़िम्मेदारी बढ़ जाती है। देखिए गेट लगाना, ताला लगाना, ऊपर देखना, नीचे देखना तो हो जाता है। और जब ये होते हैं ना साहब जी तो मुझे इतनी टेंशन नहीं होती, तो बेफिक्र होती हूँ मैं, है ना। और बेटा छोटा ही है, वैसे तो हमारे ऊपर किराएदार हैं, पर फिर भी एक जो अपनी ज़िम्मेदारी ना वो अपनी ही रहती है ना। भाई के गेट हमें ही खोलना है सुबह के टाइम, तो पता नहीं क्यों है ना। और रात को थोड़ा लेट ही हो गई थी मैं वीडियो एडिट वगैरह करने में, मुझे काफ़ी लेट हो गया था, तो सुबह एकदम है ना आँख नहीं खुली। और अलार्म मेरा पता नहीं क्या हुआ, बजाय रख मतलब अलार्म तो मैंने साढ़े छः का लगा रखा था, और पता नहीं उस दिन गोरा तीज वाले दिन, जिस दिन तीज थी ना, उस दिन का अलार्म पता नहीं किस तरीके से आ, गड़बड़ हो गया था। तो उस दिन तो खैर चार बजे का लगा रखा था वहाँ पे, तो आज बजा ही नहीं, है ना। तो एकदम हड़बड़ा के मेरी साढ़े छः बजे अपने आप ही आँख खुल गई। होता है जब दिमाग में उधेड़बुन चल रही होती है ना कि भाई गेट भी खोलना है, ये भी करना, ताला भी खोलना, अखबार भी पकड़ना, तो वो रहती है अपने अंदर, तो फिर अपने आप यकायक आँख खुल जाती है। तो बस मैंने कहा चलो आज बना ही देती हूँ पहले उसका टिफ़िन, कभी लेट ही हो जाए। तो यहाँ पर देखिए आधी ब्रेड का पैकेट पड़ा था, तो बोला मम्मी ब्रेड के ही कुछ बना दो, तो ठीक है, मैंने कहा चलो आज यही बना देती हूँ पकौड़े। बहुत ही दिन हो गए, मतलब पता नहीं मुझे काफ़ी टाइम के बाद बनाए होंगे मैंने। और यहाँ पर बस बेसन वगैरह घोल के तो मैंने ये बना दिए थे, बस उसका दे दूँगी। और गिनती के मतलब देखिए छः सात पीस थे, पर इस तरीके से बनाते हैं तो, तो डबल हो जाते हैं, तो दो में के भी, दो ब्रेड के पीस के भी चार बन जाते हैं। और इसके ऊपर है ना हरी मिर्च बड़ी ही अच्छी लगती है, बारीक बारीक काट दो ना, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो यहाँ पे हरी मिर्च भी काट दी है, तो उसका दे दूँगी टिफ़िन। और मेरा तो अभी कोई मतलब नहीं है क्योंकि आज पूजा वगैरह सब मुझे ही करनी है। तो बोला ना मतलब जिम्मेदारियाँ बहुत हो जाती है, अब अपना तो काम रहता ही है। फिर बस ये है कि देखिए पूजा पाठ मैं करती तो हूँ, पर यह मैं जितनी करती हूँ बहुत मगन लगन से और मन से करती हूँ, है ना। अपना पाठ वगैरह जो भी करती हूँ, और मेरे मन में ही भगवान का नाम चलता ही रहता है कंटिन्यू। ऐसा नहीं है कि जी दिखावे के लिए मैं बैठी हूँ या फिर ये है कि भाई जब मैं झूठ नहीं बोलती, जो भी नहलाना धुलाना हाँ मैं भी करती हूँ, मेरे हस्बैंड जी दोनों हम मिलजुल के कर लेते हैं। बट ये है कि उनको अपना लंबा चौड़ा उनका पाठ होता है, मतलब उनकी पूजा होती है, तो वो आ, मतलब भगवान जी का तो सुबह के टाइम वो ही कर लेते हैं। क्यों उन्हें भी पता है भाई देखिए जब तक दोनों हस्बैंड वाइफ मिलजुल के ही नहीं हेल्प करेंगे ना तो देखिए अकेले पर्सन पे काम संभालना ना बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो उनको भी लगता है, पता है देखिए कि भाई सुबह का टाइम मुझे टिफ़िन वगैरह भी देना होता है, नहाना भी होता है और भी बहुत से काम होते हैं। हम लेडीज़ को ही पता है कितने काम होते हैं, जो ना देखो वही, बस आँख मीचनी पड़ती है किसी काम के लिए, बाकी हर कोने में हमें तो काम ही काम दिखता रहेगा। तो इसलिए आज मुझे उन्हें नन्नन भी करानी है तो थोड़ा सा मुझे टाइम भी लगेगा, तो आज सोचा कि इसको दे देती हूँ बेटे को, तो यहाँ पर फिर मैं बाद में नहा धो के फिर मैं भी कर लूँगी। फ़िलहाल अभी तो इसका ही दूँगी मैं टिफ़िन में। और यहाँ देखिए मैं इसमें मैंने डाल दिया था और पता नहीं कोई बाहर आ गया था तो मैं उसके पास चली गई थी। यहाँ दूध वगैरह सब निकाल दिया, उसको दे दूँगी दूध और ये आराम से होते रहेंगे, इसमें खड़ा होने के तो कोई वो नहीं है। और देखिए इसका तो भोग लगना ही नहीं था, तो इसलिए मेरे को ये भी लगा था कि भाई नहाने के लिए दस मिनट पंद्रह मिनट आधा घंटा मुझे लगता ही, तो मैंने कहा पहले ये ही मैंने समझा उचित कि भाई इसको दे देती हूँ, तो दे दे दूँगी इसको। उसके बाद ढक के और जो दूध वगैरह आ जाएगा उसको रख रखा के कर करा के तो मैं जाऊँगी नहाने। और देखिए बड़ी वो होती है, नहाने भी नहीं जा सकते एक भाई पीछे से ना, पता नहीं मेरे साथ तो होता है जब भी मैं नहाने जाती हूँ गेट पे बेल ज़रूरी बजनी बजनी है, इसलिए मेरी कोशिश ये रहती है घर में कोई हो ना तो मैं जब भी नहा धो के निमट लूँ। इसीलिए मैं ना सुबह के टाइम जल्दी नहा लेती हूँ। उस टाइम पे देखिए कोई इतनी जल्दी से आता आता नहीं है और फिर घर में कोई ना कोई होता है, तो एक सबसे बड़ी ज़िम्मेदारी, एक सबसे बड़ी टेंशन है ना नहाना, ये सबसे पहले हो जाए ना तो बहुत सारी टेंशनों की प्रॉब्लम ही ख़त्म हो जाती है। तो बस यहाँ पर मैं नहाने चली गई थी और आज मैं मैं बस यही सोच के गई थी, मैंने कहा आज बेल बजेगी तो बजती रहेगी और जिसको ज़रूरी काम होगा जी मिलने वापस आ जाएगा, है ना। और नहीं तो है ना मेरे दिमाग में बस वो घंटियाँ ही सुनाई देती रहती, भाई गेट बज रहा है, कौन आया होगा। तो आज इन सब बातों को इग्नोर करके आज थोड़ा सा रिस्क लेके मैं नहा ली और भगवान का शुक्र है आज किसने घंटी भी नहीं बजाई। बाकी इस टाइम पे कभी प्रेस वाला कभी कोई मतलब होता ही है हमेशा। तो जी नहा धो के मैं आ गई हूँ और गर्मी तो बस इस बार तो देखिए सितंबर भी जाने लग रहा है और गर्मी है ना जाने का नाम ही नहीं ले रही, बहुत ही भयानक गर्मी है। और है ना हाथों पे ना ये जो मेरे तो पता नहीं क्यों ये जहाँ पे भी ये जॉइंट होते हैं ना, जॉइंट नहीं मतलब जहाँ पे ये कोहनी के मतलब ये होते हैं, जहाँ पे भी ये होते हैं, तो पता नहीं क्यों है ना बहुत ज़्यादा खुजली होने लगती है और रैश होने लगे। तो यहाँ पर देखिए ये उसी चीज़ का ही पाउडर है, तो यहाँ पे लगा रही हूँ मैं। ये बेटे के लिए मंगाया था, उसके ना जब घाम हो गया था ना, कमर में घमौरियाँ हो गई थी, तो उसके लिए है ये पाउडर, बहुत अच्छा है। तो पता नहीं क्यों ना ऐसे हाथों में ना ये जो कोहनी बंद करते हैं ना तो आगे का हिस्सा जो होता है उसमें इतनी ज़्यादा गमोरियाँ टाइप हो गई गर्मी की वजह से। और हालत ये हो रही है कि बाल भी खोलने की, मेहंदी लगाने की भी हिम्मत नहीं हो रही, क्योंकि मेहंदी लगा के तो बस देखिए फिर या तो बैठना ही पड़ेगा और बैठना तो है ही नहीं, है ना? कुछ ना कुछ काम दिखता रहता है और काम करते हुए वो मेहंदी जो टपकती है ना तो बड़ी बुरी हालत है। अब गर्मी बिल्कुल नाम ही नहीं ले रही है जाने का। तो जी खैर वापस से खोले, बाँध लिए, जूड़ा बना लिया, चल दिए अपने काम पे। ठीक है? तो चलिए अभी चलती हूँ मैं पूजा कर। तो बस यहाँ पर मैं दूध में उबाल दे दूँगी। दूध में ना मैंने उबाल नहीं दिया था क्योंकि मैं नहाई नहीं थी, ऐसी रख के चली गई थी। तो अभी दूध वगैरह मैं उबाल दे के और ठाकुर जी का जो हमारे लड्डू गोपाल जी हैं उनके लिए दूध लेके तब चलती हूँ मैं मंदिर की तरफ़। इतने किचन का थोड़ा बहुत जो समेटने का काम होगा वो समेट लूँगी और तब जाके कुछ पेट पूजा भी होगी, है ना। पहले चलते हैं भगवान जी की पूजा करने। तो जी चलिए, निकल गया था दूध, मैं ले आई थी। यहाँ पे बर्फ़ी भी मैंने रख ली थी नारियल की और यहाँ पर देखिए केले भी ले आई हूँ दो। और चलिए पूजा करती हूँ मैं। और सबसे पहले तो मैं आसन को हाँ पहले टच करके जब ही, क्योंकि देखिए बैठना होता है उसके ऊपर, वो भी एक शुद्धि चीज़ होती है ना। भगवान के सामने बैठना तो हम जैसे तुच्छ प्राणियों के बस की बात नहीं होती, हम तो बहुत तुच्छ हैं। भगवान के सामने हम बैठे हैं, यही हमारी बहुत वो है। पर ये कि भगवान के सामने बैठो तो हाथ जोड़ के बैठो, मतलब आसन पे बैठो तो पैर हाथ लगा के बैठो, छू के उसको। और यहाँ मैं आपको दिखा रही थी छोटी सी एक माता रानी का दरबार और आया है। हमारे जो घर में से वैष्णो देवी गए थे तो वहाँ से ये आया है। मतलब ये देखिए होता है ना, कितनी सारी नवरात्रि आने वाले हैं, उससे पहले ही माता रानी का दरबार भी आ गया, मतलब एडवांस में ही माता रानी खुद ही आ गई। और यहाँ मैंने रख लिया है बहुत ही प्यारा सा क्यूट सा माता रानी का दरबार है, उसमें शेरा वाली माता खड़ी हैं और बस यहाँ पर रख लिया है। और इस तो मैंने कहा यहीं पे ही सही है, छोटी सी जगह, मतलब छोटा सा ही है तो इसी जगह पे मुझे सही लगा। तो यहाँ पर बस अपने लड्डू जी के कर रही हूँ मैं लाड़ थोड़े से उनको उठा के, और सफाई वगैरह मैंने थोड़ी करी दी थी। तो अब उनको नहलाने वहलाने का काम करूँगी। यहाँ जल में डाल लिया मैंने गंगा जल, और चलिए अब उनकी स्नान करवाते हैं। तो बस यहाँ पर उनको लेके मैं कपड़े वगैरह बदल दूँगी। और ये देखिए इनको मैंने पहना दिए दूसरी ड्रेस। मैं बोल रही थी, मैंने, मैं इनसे बात करती रहती हूँ, मैंने कहा कितनी गर्मी में, कितनी गर्मी हो रही है और इतना भारी कपड़े पहन के कैसे बैठ जाते हो आप। मतलब मैं इनके साथ बातें करती रहती हूँ, करती रहती हूँ कुछ ना कुछ। तो यहाँ देखिए बहुत देर होगी मतलब, और मैं इनके साथ बातें करते करते फिर मैंने इतनी वीडियो लगानी अच्छी नहीं समझी। और यहाँ पे इन्हें कांच दिखा रही हूँ, मतलब शीशा के आपका श्रृंगार देख लो कैसा हुआ है, और बहुत ही प्यारा चारों तरफ से इन्हें दिखा दिया है। और हाँ ये देखिए, आप लोग भी देख लिए, दिख रहे हैं ना इसके अंदर से, है ना? तो ये इनका ही छोटा सा शीशा है तो ये कांच दिखा दिया, इन्हें शीशा दिखा दिया। अब इनके लगाएँगे हम जी सेंट, यानी कि परफ्यूम, इनकी खुशबू भी तो बहुत ज़रूरी होनी चाहिए ना। और यहाँ पे गद्दी पे भी लगा दिया है, भाई खुशबुओं में बैठो जाके। तो यहाँ पर इनको मैं इनकी जगह पे बिठा दूँगी। तो ये हो गए विराजमान अपनी जगह पे वापस। अब इनकी करेंगे पूजा। थोड़ी फूल वगैरह चढ़ा के, बांसुरी लगा के, मुकुट वगैरह पहना दिया था। यहाँ मैं पहले, सबसे पहले गणेश जी को फूल चढ़ा दिया। अब मुझे गुड़हल का फूल नहीं मिल रहा। गणेश जी पे ना गुड़हल का फूल चलता है, तो चढ़ता है मतलब। तो यहाँ पे मैंने लाल गुलाब का फूल चढ़ा दिया है और यहाँ पे बेलपत्र रख दिया, दो केले। जी आज मुझे बात मतलब मैं देखिए झूठ क्यों बोलूँ, शायद आप लोगों को पता होगी पर मुझे नहीं पता थी ये बात, सच में ही नहीं पता थी। अभी जो हमारे पंडित जी आए थे ना ऋषि पंचमी के व्रत वाले दिन, तो उन्होंने बताया था कि जो हम भोग लगाते हैं ना, हम बीच में सबका भोग लगा के रख देते हैं, उसमें तुलसी का पत्ता डाल देते हैं ना कि भाई भोग पूर्ण हो गया। पर है ना गणेश जी को तुलसी तो चढ़ती नहीं, और यहाँ पे मुझे गुड़हल का फूल मिल गया था तो मैंने चढ़ा दिया। जी गणेश जी के जो ना तुलसी आ, का वो नहीं लगता, तो इसलिए ना गणेश जी को तुलसी का ना, तुलसी नहीं डालनी चाहिए उनके भोग में, और भगवान के उसमें तुलसी डाल देनी चाहिए, है ना। तो मैं तो यही सोच रही थी, इतने साल से हमारे गणेश जी बेचारे भूखे रहे, हमने कितना कितना अच्छा अच्छा पकवान बनाए, अभी जो भी कुछ था तो सब में तुलसियाँ डली जाती हैं ना, तुलसी डाल के अपन भोग लगाते हैं। तो हमारे तो भगवान जी ये गणेश जी भूखे ही रहे। तो मुझे कहा मैं फिर आज फिर मुझे याद आया, मैंने कहा वो बर्फ़ी का मैंने फिर तुलसी डाल दी इसमें, आ, मतलब तुलसी का पत्ता रख दिया। तो फिर ये दो केले मुझे नज़र आए, मैंने कहा चलो ठीक है, तो यही दो केले का इनका भोग लगा देती हूँ। और यहाँ पर बस आरती की तैयारी करूँगी। और जी सच सच बताइए कि किस किस को पता थी ये बात। मैं सही बोल रही हूँ, मैं पूजा पाठ करती हूँ, हर चीज़ का पता रहता है, पर ये मुझे बिल्कुल भी याद नहीं था। और कभी कभी सुना भी होगा तो कभी इतना मतलब ध्यान नहीं रहा, तो वो अब की बार पंडित जी ने बताया ना तो बहुत अच्छी तरह याद रहा कि तुलसी जो है गणेश जी पे नहीं चढ़ती। तो जिसको भी नहीं पता हो ना, तो जी ये बात देख मतलब ये आप लोग भी आ, नोट कर लें कि तुल जो गणेश जी पे है तुलसा जी नहीं चढ़ती। आई होप आप लोगों को किसी को तो पता ही होगी ना ये बात। तो यहाँ पे दूध वगैरह का भोग लगा दिया है, और एक जो है दिया जो मेरा ये जोत है वो हम वहाँ पे रखती हूँ, और थोड़ी सी वो लंबी चलेगी ना तो नीचे चावल रख दिए हैं, मतलब आधा एक घंटा तो चलेगी चलेगी वो, है ना। और यहाँ पर आरती की तैयारी कर ली, अब करेंगे आरती। तो जी
है ना, मोटी ये स्टिक वाली अगरबत्ती बोलो, इसे धूप बत्ती बोलो, क्या बोलो पता नहीं है ना, जलने का ही नाम नहीं ले रही थी, बहुत टाइट मतलब बहुत ही मोटी। और मैं यही सोच रही थी, मैंने कहा ये पता नहीं कैसे जलाते हैं साहब जी, पता नहीं मेरे से तो जल ही नहीं रही है।
तो पर बाद में पता चला ये तो लगी गई थी इसमें, ये दिखने में ऐसा लग रहा था, इसका कलर ही ऐसा था कि ना ऐसा मुझे लग रहा था कि ये जली नहीं है ना, पर ये जल चुकी थी। और ये ना आधे घंटे में ही मतलब दस दस मिनट में ही ये वो भी हो गई थी। बस यहाँ पर सब कुछ कर करा के तो यहाँ पर हाथ जोड़ लिए हैं, जो भी अपनी क्षमा, गलती जो भी हम करते हैं तो उसकी माफ़ी मांग ली है और अब बस करने लगी हूँ मैं आरती। क्षमा मांगनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। हमारे, हम जो कुछ भी किसी के साथ अच्छा देखिए इंसान है हम, प्राणी हैं ना, ऐसा तो है नहीं, कुछ ना कुछ किसी के लिए कभी मन में कुछ ना कुछ निकल ही जाता है, कुछ हो जाता है मतलब आ ही जाती है बात कुछ ना कुछ। तो बिल्कुल परफेक्ट तो हम एक दूसरे को बोल ही नहीं सकते कि भाई मैं परफेक्ट हूँ या फिर वो परफेक्ट है। कोई भी इस दुनिया में परफेक्ट नहीं है सिवाय भगवान के, है ना। तो जो मनुष्य हैं हम, तो ऐसा तो है नहीं कि हमसे कभी गलती नहीं होती। पता नहीं हज़ारों गलतियाँ हो जाती हैं दिन में, कितनी हो जाती हैं, हमारे पैरों के नीचे आके चींटियाँ भी मर जाती होंगी, हमें नहीं पता, पर वो गलतियाँ भी हो जाती पाप हो जाते हैं। पर बस ये है कि भाई भगवान जो भी हमसे कुछ छोटा मोटा पाप हो रहा हो, वैसे तो देखिए कोशिश यही करें कि ऐसा कुछ करने की कोशिश ही ना करें, और हो गया हो तो उनसे क्षमा मांग लें। तो बस जी पूजा करके अपना उन्हें पर्दा वगैरह लगा दिया था मैंने आरती वगैरह करने के बाद। यहाँ पर बस ये चार पीस अपने भी सेक लिए, कहने को दो ब्रेड हैं पर ये हो जाते हैं चार। अब मैंने इसमें चाय बना ली है और बस खा पी के लग गई हूँ अपने काम पे, वही डेली का ये काम भी नहीं रुकते और जो एक्स्ट्रा हो जाते हैं वो अलग ही रहते हैं ना। तो और जो फिर से त्यौहार जो शुरू हो रहे हैं उनकी टेंशन मेरे दिमाग में ना लगातार ही चल रही है। बहुत ही टेंशन वाले होते हैं। टेंशन भी क्या, देखिए एक तो जिम्मेदारियाँ बहुत होती हैं, बहुत ज़्यादा तैयारी करनी होती है। और जो अब ये ना इस ये सितंबर का महीना तो ऐसे ही गया हमारा, कभी कुछ कभी कुछ। अभी कल फिर से राधाष्टमी है, उस पर भी बायना निकलेगा, काले चने भीगेंगे, मतलब कुछ ना कुछ लगा ही रहता है। चलिए ठीक है, परमात्मा ने हमें ये सौभाग्य दिया है ना, तो उसको हम भी बखूबी निभाएंगे, उन्हें कोई शिकायत का मौका नहीं देंगे भगवान को कि बच्चों तुमने कुछ नहीं करा, हमने धरती पे इतनी जिम्मेदारियां दी थी। तो जी ठीक है, हाथ जोड़ के जैसे भी हो रूखी सूखी सारी जिम्मेदारियां निभाएंगे। और ये मैंने बना दी है, जो मेरे आती है, अब मैं उसका नाम बता देती हूँ, उसका नाम गीता है जो काम करती है, तो उसको दे दिया है मैंने। उसका व्रत था शुक्रवार का, एक बर्फ़ी और जो मैंने भोग लगाई थी वही दे दी, चाय बना दी। यहाँ पर है ना दूध बच गया था क्योंकि साहब जी जो चले गए थे और इतना दूध था, फिर रोज़ रोज़ भी दही जमाने मैंने कहा आज है ना पनीर निकाल लेती हूँ। यहाँ पर बस मैंने सेट करके रख दिया ये पनीर। और तो बस इसको मैं दबा के रख दूँगी और जो इसकी शाम को सब्ज़ी बनाऊँगी वो शायद ना भी पहुँचे, वो आपको अगले दिन देखने को मिलेगी क्योंकि व्लॉग हो जाएगा बहुत ही लंबा। बस जी बताया ना कि काम है, समेटने में ही नहीं आते और जहाँ भी ना देखो ना वही चीज़ है ना ख़राब होने का डर रहता है। कितना भी है ना हम परफेक्ट काम करने की, परफेक्ट बनने की कोशिश करें, कहीं ना कहीं ना ऐसी भूल चूक हो ही जाती है। और यहाँ देखिए बस बस ये ना अभी इस आटे को पीसे हुए ना पच्चीस दिन भी नहीं हुए और ये मुझे इसमें कुछ कुछ लग रहा था, तो ये एक काम और बड़ा है। हम लेडीज़ है ना बस खाली नहीं बैठ सकती, कुछ ना कुछ दिखता ही है। तो यहाँ पर मैं सारा आटा छान के रख दूँगी और जो चोकर निकलेगा ना वो गाय वगैरह का भेज दूँगी। थोड़ी थोड़ी सी सुरसुरियाँ थी, सुरसुरी तो देखिए धूप में रखने से वो चोकर जो है ना उसमें से निकल जाएँगे। तो यहाँ पर मैंने सारा छान लिया है और मुझे लगे हैं आधा से पौना घंटा। तो जी बस ये ये जो चोकर है ये मैं इस डब्बे में भर के ना धूप में रख दूँगी कल को, तो जितनी भी सुरसुरी है ना वो निकल जाएँगी। और मैंने मोटा मोटा सा ही छानस निकाली थी, तो फिर मैं आट जो है चोकर है वो दे दूँगी गाय के लिए। और अपना जो है बाल्टी वो कर लिया और फिर भी मन में टेंशन है कि भाई अब दोबारा से ना हो जाए, पर है ना ना तो बारिश हो रही तो पता नहीं फिर भी कैसे हो गई, शायद कुछ गीले वगैरह हाथ लग गए होंगे। यहाँ पर जो थोड़ा ज़मीन पे गिर गया था तो वो मैं समेट रही हूँ। और बस अब करूँगी शाम के खाने की तैयारी। और अब मन हो रहा है, एक मन हो रहा है चाय पीऊँ कि ना पीऊँ। और आटा छाना था ना सारा सफ़ेद सफ़ेद हो गया था तो मुँह धो लिया है। एक मन हो रहा है चाय पीऊँ कि ना पीऊँ, पर यह है कि भाई पी लूँ, फिर ये लगता है कि भाई शाम का वो रूटीन रह जाएगा, चाय नहीं हुई। तो बस यहाँ आधा कप ही चाय बनाऊँगी। और आप लोगों से भी बस लूँगी इजाज़त, मिलेंगे नेक्स्ट व्लॉग में। सभी को प्रणाम।